आज की वीडियो का टॉपिक है add payment details of Cashfree payment links to Google Sheets. सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने Cashfree पे मिलने वाली पेमेंट्स की डिटेल्स को अपनी google sheets में ऑटोमेटिकली सेव करवा सकते हैं जो पेमेंट वाया लिंक हुई हो। ओके, इसके लिए आपको एक ऑटोमेशन सेट करना होगा Cashfree payments and Google Sheets के बीच में। Then क्या होगा, जब भी Cashfree payments में आपको पेमेंट रिसीव्ड होगी वाया लिंक तो ऑटोमेटिकली उस पेमेंट की सारी की सारी डिटेल्स आपकी एक पर्टिकुलर google sheets में ऐड हो जाएंगी। ना आपके इन्वॉल्वमेंट की कोई जरूरत पड़ेगी ना मेरे, पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। तो कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है मैं बताऊंगा पूरी स्टेप्स अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूं, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड ओपन होगा, राइट हैंड साइड में ऑप्शन आएगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर हम क्लिक करेंगे और अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देंगे। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, है ना, Cashfree to Google Sheets. ठीक है, मैंने नाम दिया है Cashfree to Google Sheets, आप चाहें तो कुछ और दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मींस do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे Cashfree में जब भी मुझे कोई पेमेंट रिसीव्ड हो वाया लिंक, ओके, लिंक मैंने कोई क्रिएट किया और अब अपने कस्टमर्स को सेंड किया ताकि वो पेमेंट कर सकें। जब भी वो उस लिंक के द्वारा मुझे पेमेंट करें मेरे Cashfree पे, तो ऑटोमेटिकली उस पेमेंट की सारी डिटेल्स मेरी इस google sheets में ऐड हो जाए, जिसका नाम है Cashfree payment details. मुझे कुछ ना करना पड़े, वहाँ से पेमेंट हो, यहाँ पे कस्टमर का name, email, phone number, currency, amount, data, link status और ट्रांजैक्शन स्टेटस, ये सारी डिटेल्स इस google sheets में ऐड हो जाएं। तो ऐसा ऑटोमेशन सेट करने के लिए आपको आना है Pabbly Connect पे और अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन में चूज कर लेना है Cashfree को। सर्च किया, चूज कर लिया Cashfree को। Then trigger event में हम चूज करेंगे, यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन है पेमेंट वाया लिंक का। ओके, तो चूज करूंगा पेमेंट वाया लिंक को और यहाँ पे वेबहुक यूआरएल Pabbly Connect ने मुझे दिया है, जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Pabbly Connect को, किससे, Cashfree से।
तो इंटीग्रेट करने के लिए चलना होगा मुझे अपने कैश फ्री के अकाउंट पे। तो ये है मेरा कैश फ्री का अकाउंट। लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मेरे सामने थ्री लाइंस बनी हुई है, मुझे क्लिक करना है थ्री लाइंस पे। देन इसके अंदर आप देख पाएंगे मेरे पास एक ऑप्शन आ रहा है डेवलपर्स का। क्लिक करूंगा मैं जैसे ही डेवलपर्स पे तो एक न्यू पेज ओपन होगा जिसके अंदर पेमेंट गेटवे के अंदर मुझे वेबहुक्स का एक ऑप्शन मिलेगा। मैं जैसे ही क्लिक करूंगा वेबहुक्स पे तो एक न्यू पेज ओपन होगा। देन यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन है payment link का, तो मैं क्लिक करूंगा payment link पे और ऐड वेबहुक यूआरएल पे क्लिक करके जो Pabbly Connect ने मुझे वेबहुक यूआरएल दिया है उसको कॉपी करूंगा, वापस आऊंगा और यहाँ पे पेस्ट करके क्लिक कर दूंगा टेस्ट एंड ऐड के ऊपर। तो यहाँ पे एक टेस्ट डेटा Pabbly Connect के पास कैप्चर हो जाएगा एक से दो सेकंड में। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा ऐड पे, तो मैंने ऐड पे जैसे ही क्लिक किया यहाँ पे वेबहुक ऐड हो गई है सक्सेसफुली और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। तो एक टेस्ट डेटा जो है मेरे सामने यहाँ पे आ गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं सक्सेसफुली ये एक टेस्ट डेटा है मेरे सामने पेमेंट का, ओके है ना। सो नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो मुझे पेमेंट से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाती हैं, data link amount paid, okay, data link amount इतना है, फ़ोन नंबर ये है, कस्टमर का नाम ये है, ईमेल एड्रेस ये है, वगैरह वगैरह। ओके, सो ये सारा ये टेस्ट डेटा है, ये किसी का पर्सनल जो है ईमेल एड्रेस और किसी का पर्सनल नाम नहीं है, ये सब टेस्ट डेटा है, ओके है ना। तो इस डेटा की, ये डेटा मैं चाहता हूँ अब मेरी इस google sheets में ऐड हो जाए, जैसे कि customer name, email, phone number, currency, amount, data link status और ट्रांजैक्शन स्टेटस, इतनी डिटेल्स मेरी इस google sheets में ऐड हो जाए, है ना। लेकिन मैं चाहता हूँ डिटेल्स कब ऐड हो, जब पेमेंट हो चुकी हो with the help of link. Okay, तो जब पेमेंट हो चुकी होती है with the help of link तो हमें कुछ इस टाइप का डेटा मिलता है। टाइप के अंदर हमें मिलता है payment link underscore event, payment underscore link underscore event. ये जो लिखा हुआ आता है ये तभी आता है जब लिंक के द्वारा पेमेंट हो चुकी होती है। तो हम क्या करते हैं, हम एक कंडीशन ऐसी लगा देते हैं कि जब टाइप के अंदर ये लिखा हुआ है तो ही ये ऑटोमेशन आगे रन करे और डिटेल्स google sheets में सेव हो। जब ये ना लिखा है तो डिटेल्स सेव ना हो। ओके, सो ऐसी एक हम कंडीशन लगा देते हैं। प्लस बटन पे क्लिक करके एक्शन स्टेप ऐड करेंगे और यहाँ पे चूज कर लेंगे Pabbly Connect के ग्रेट फीचर को जिसका नाम है फिल्टर। फिल्टर के द्वारा एक ऐसी स्टेप का यूज़ करेंगे, एक ऐसी कंडीशन लगाएंगे जिसमें कि जब पेमेंट हो चुकी होगी with the help of link via link तो ही ऑटोमेटिकली उस पेमेंट की डिटेल्स google sheets में ऐड होंगी। सेलेक्ट लेबल पे क्लिक करके क्लिक करूंगा कैश फ्री पे, देन यहाँ पे टाइप चूज कर लूंगा payment underscore link underscore event, then equals to value के अंदर लिख दूंगा payment underscore link underscore event. Okay, so ये क्या हुआ, जब ये लेबल जो है, ये टाइप का लेबल जो है payment underscore link underscore event हो equals to payment underscore link underscore event होगा तो ही ये ऑटोमेशन आगे रन करेगा। इसके अलावा अगर कोई और वैल्यू होगी तो ये ऑटोमेशन आगे रन नहीं करेगा। तो ये कंडीशन हमने लगा दी है। क्लिक करूंगा save and send test request पे तो आप देख पाएंगे यहाँ पे कंडीशन जो स्टेटस है वो सक्सेस है और मैसेज के अंदर कंडीशन ट्रू बता रहा है, क्योंकि ये अभी टाइप के अंदर लिखा हुआ है और सक्सेसफुली पेमेंट हो गई है लिंक के द्वारा। That's why यहाँ पे कंडीशन ट्रू है। अगर ऐसा नहीं हुआ अगली बार जब ऑटोमेशन रन होगा ऑटोमेटिकली तो यहाँ पे फॉल्स हो जाएगी और ये ऑटोमेशन यहीं रुक जाएगा, है ना। सीधी भाषा में बोल दूं आपको तो जब पर्सन आपकी जो है लिंक के द्वारा पेमेंट करेगा आपको तो ही ऑटोमेशन रन करेगा, और अगर वो किसी और तरह से पेमेंट करता है तो ये ऑटोमेशन रन नहीं करेगा। चलिए नीचे आ जाता हूँ और अब अपनी लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लूँगा google sheets को। क्यों चूज़ करूँगा? क्योंकि google sheets में ही मैं डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ पेमेंट का, है ना। Then action event में चूज़ करूँगा ऐड न्यू रो को, क्योंकि एक न्यू रो में डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ मैं अपनी इस वाली google sheets के। कनेक्ट पे क्लिक करूंगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे, then अपना गूगल अकाउंट चूज कर लूंगा जिस गूगल अकाउंट में वो google sheets मौजूद है जिसमें मैं डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया है जैसा कि आप देख रहे हैं, और google sheets सक्सेसफुली कनेक्टेड है मेरे किससे, Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है सिलेक्ट स्प्रेडशीट की, तो यहाँ से मुझे अपनी वो स्प्रेडशीट सेलेक्ट कर लेनी है जिसमें मैं पेमेंट की डिटेल्स सेव करवाना चाहता हूँ ऑटोमेटिकली। तो ये जो मेरी स्प्रेडशीट है जिसका नाम है Cashfree Payment डिटेल्स, इस नाम की स्प्रेडशीट को मुझे यहाँ पे आके चूज़ कर लेना है। ये रही, चूज़ कर ली। Then select sheet के अंदर मुझे शीट चूज़ करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने अपनी स्प्रेडशीट में सिर्फ एक ही शीट क्रिएट की है जिसका नाम है शीट वन। That's why वो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो गई है क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। Okay, so order ID, transaction ID, customer name, email, phone number, currency, amount, data link status and transaction status. तो ये सारी डिटेल्स हमें ऐड करनी है। तो ये डेटा ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम क्या कर सकते हैं, ये जो डेटा हमें ऊपर मिला है ना with the help of Cashfree, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जो हमें डेटा मिला है ये सारा का सारा data, phone number, first name, last name, email address वगैरह वगैरह, ये डेटा हम इन ब्लैंक फील्ड्स में ऐड कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। आपको जस्ट क्लिक करना है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे आपकी प्रीवियस स्टेप्स के ऑप्शंस आएंगे। आपको पता है ऑर्डर आईडी आपको कहाँ से मिलेगी, कैश फ्री से मिलेगी। आपको क्लिक करना है कैश फ्री पे, सारी डिटेल्स ओपन हो जाएंगी। यहाँ पे आपको सर्च करना है order ID. Okay, so order ID जब आप सर्च करेंगे तो आपको आपकी ऑर्डर आईडी मिल जाएगी। ये रही, क्लिक करके इसको आपको ऐड कर देना है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी इजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि अगली बार नेक्स्ट टाइम जब कोई दूसरा पर्सन आपकी payment link के द्वारा आपका पेमेंट आपको देगा तो उसकी जो ऑर्डर आईडी होगी वो डिफरेंट होगी, ये नहीं होगी, ऑब्वियस सी बात है सेम नहीं होगी, अलग अलग होती है सबकी ऑर्डर आईडी। तो जो भी ऑर्डर आईडी वो होगी ऑटोमेटिकली वो आईडी इस ब्लैंक फील्ड में आके ऐड हो जाएगी, क्योंकि ये वाली आईडी हमने अभी मैप की है। That's why mapping is important. तो जहां पे मैं डेटा मैप कर रहा हूं वहां आपको भी करना कंपलसरी है, सिंपल। इसी तरह से ट्रांजैक्शन आईडी जो है हम मैप कर देंगे, ये भी हमें कैश फ्री से मिलेगी। यहाँ पे हम सर्च करेंगे ट्रांजैक्शन आईडी। ओके, सो ये मिल गई ट्रांजैक्शन आईडी, क्लिक करके मैप कर दिया। सेम और भी फील्ड्स के साथ करेंगे। कस्टमर नेम, यहाँ पे हम सर्च करेंगे कस्टमर नेम, तो ये मिल गया मुझे John. Okay, simple email address, यहाँ पे मैं सर्च करूँगा तो ईमेल, ये मिल गया मुझे email John at the rate Gmail dot com. Simple. Then इसी तरह से फ़ोन नंबर, यहाँ पे मैं सर्च करूँगा फ़ोन, तो ये रहा टेस्ट फ़ोन नंबर। किसी का पर्सनल ईमेल एड्रेस नहीं है, किसी का पर्सनल फ़ोन नंबर नहीं है, ना ही नाम है। ओके, सो ये किसी की पर्सनल डिटेल्स शेयर नहीं हो रही है, एक टेस्ट डेटा है, है ना। ओके, सो ये मैंने आपको बता दिया है। सिंपल करेंसी इसी तरह से मैं ऐड कर दूंगा, कैश फ्री, यहाँ पे मैं सर्च करूंगा करेंसी को, सो I N R Indian rupees में हमें पैसा मिला है, तो यहाँ I N R हो गया। अमाउंट, कितना अमाउंट आया है हमारे पास, तो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा अमाउंट, तो यहाँ पे टोटल अमाउंट हमें मिला है डेटा लिंक अमाउंट, ओके ये रहा टू हंड्रेड पॉइंट ट्वेल्व रुपीज़ का, ओके है ना, ये हमने यहाँ पे कर दिया, है ना। Data link status, okay, so यहाँ पे हम कैश फ्री पे आएंगे वापस और सर्च करेंगे डेटा लिंक स्टेटस, ओके ये रहा पार्शली पेड, ओके सो ये मैंने मैप कर दिया। ट्रांजैक्शन स्टेटस, ओके सो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा स्टेटस, तो ये मिल गया मुझे ट्रांजैक्शन स्टेटस, क्लिक करके मैप कर दिया। क्लिक करूंगा save and send test request पे और आपको चल के दिखाऊंगा कि google sheets में ये डिटेल्स ऐड होती हैं या नहीं। चलिए क्लिक किया मैंने save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। और जैसा कि आप देख रहे हैं google sheets के अंदर हमारे सामने जो है फर्स्ट रो के अंदर यहाँ पे डेटा ऐड हो गया। वो दो रोज मैंने ऊपर से डिलीट की थी, that's why fourth row में हुआ था। आपकी google sheets में फर्स्ट रो के अंदर ही डेटा ऐड हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं customer name, email address, phone number, I N R, amount, data link status, transaction status, सारी डिटेल्स ऑटोमेटिकली ऐड हो गई हैं। और इस डेटा की प्रेजेंस बता रही है कि मैंने अपना ऑटोमेशन सक्सेसफुली सेट कर दिया है। अब मुझे नीचे स्क्रॉल करके क्लिक कर देना है सेव पे, और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस, पूरी की पूरी प्रोसेस जो मैंने अभी आपको करके दिखाई, अब ये ऑटोमेटिकली होगी, सॉफ्टवेयर खुद ब खुद इसे करेगा। जब भी पेमेंट आएगी वाया लिंक आपके कैश फ्री के अंदर, तो ऑटोमेटिकली उस पेमेंट की सारी डिटेल्स, जैसे कि वो पेमेंट किसने की, उसका नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, किस करेंसी में की है, अमाउंट कितना है, डेटा लिंक स्टेटस क्या है, ट्रांजैक्शन स्टेटस क्या है, ये सारी की सारी डिटेल्स आपकी google sheets में ऐड हो जाएंगी बिल्कुल ऑटोमेटिकली। आपको कुछ भी नहीं करना है और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस खुद ब खुद होती रहेगी। तो जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ क्वेरीज होती हैं, या फिर आप हमसे बात करना चाहते हैं, तो आप यहां दी गई लिंक पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप Pabbly Connect की प्राइसिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो ये सेकंड वाली लिंक पे आप जाके चेक कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.